नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sonu nigam और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारे चैनल यानी कि arts_wale_Bhaiya को। इस वीडियो में मैं आपको पॉलिटिकल साइंस के एक टॉपिक यानी Rashtra Nirman ki chunoti के बारे में बताने वाला हूँ। ये इस बुक की हमारी पहली वीडियो होगी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, राष्ट्र निर्माण की जब हम चुनौतियों की बात करते हैं तो आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ, जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हमारा देश स्वतंत्रता को प्राप्त करता है, तो एक देश होने के नाते, एक राष्ट्र होने के नाते हमारे सामने कौन-कौन सी चुनौतियां आती है, इसके बारे में बात करनी चाहिए। आपने कई बार सुना होगा कि कुछ लोग कहते हैं कि इतने साल हो गए हमारी आज़ादी को, लेकिन हमारा देश अभी भी उस तरह से तरक्की या विकास नहीं कर पाया है जितने कुछ पश्चिम के देश कर पाए हैं, या वो हमारी तुलना ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका से करने के लिए कहते हैं और कहते हैं कि हम कितना पीछे रह गए। तो इसका जवाब क्या है? इसका जवाब ये है कि जब हम एक देश के तौर पे आज़ाद हुए, हमारे साथ हमारी आज़ादी जो है वो बंटवारा भी लेकर आई थी, तो हमारी स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी उस समय। देश के सामने अलग-अलग प्रकार की चुनौतियाँ थीं, जिन चुनौतियों को पार करना हमारी पहली प्राथमिकता होती थी कि पहले जो चुनौती हमारे सामने है उन्हें हम सुलझा लें, तब जाके जो है आप ये सोचेंगे ना कि भाई देश में बुलेट ट्रेन लाई जाए। आपका देश जिस स्थिति में आज़ाद हुआ उस समय कौन-कौन सी हमारे सामने चुनौतियां थी, प्रमुख चुनौतियां, इसके बारे में बात करेंगे। किन हालातों में हम आज़ाद हुए इसके बारे में हम बात करेंगे, और कौन-कौन से वो प्रमुख बिंदु हैं जो एग्ज़ाम के समय हमें याद होने चाहिए, हमें वो कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इधर देखिए आप, चौदह पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि, चौदह पंद्रह अगस्त की रात में ही हमको जो है पूरी तरह से आज़ादी मिली और अंग्रेज़ों ने हमें आज़ादी सौंपी। हम लोग अपना आज़ादी का जो दिवस मनाते हैं वो पंद्रह अगस्त को मनाते हैं। देखिए, जब चौदह पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को हमें आज़ादी मिली तो स्वतंत्र भारत के उस समय जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे, पंडित नेहरू की मैं बात कर रहा हूँ, पंडित नेहरू हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। हालांकि चुनाव बावन में होने के बाद जो चुनाव के द्वारा सरकार बनी थी उसमें भी पंडित नेहरू ही प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन आज़ादी जब सैंतालीस में आज़ादी मिली तो जो अंतरिम सरकार बनी थी उसके भी प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ही थे। तो देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू। उसी रात को वो जो है संविधान सभा के सामने भाषण देते हैं और जिस भाषण का जो नाम है वो है Tryst with destiny, भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट। इसमें वो संविधान सभा को संबोधित करते हुए एक अभिलाषा के साथ, अपने उद्देश्यों के साथ जो है वो बात करते हैं कि हमें अपने देश को कैसा बनाना है, किस तरह से हमने आज़ादी ली और किस तरह से जो है हमें अपने देश को आगे बढ़ाना है।
यहाँ आपको ये बात ध्यान रखना पड़ेगा कि उस समय जो हम अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, जो हमारे कई सारे स्वतंत्रता सेनानी थे, जो हमारे कई सारे स्वतंत्रता को लेकर जो हमारे नेता थे, चाहे वो गरमपंथी हो, नरमपंथी हो, चाहे वो गांधी जी हों, चाहे वो अंबेडकर हों, चाहे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल हो, चाहे वो भगत सिंह हो, मैं बहुत सारे नाम ले सकता हूँ, लेकिन आप समझ गए मैं किन की बात करूँ। जिन्होंने हमारे देश की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी, उसमें अलग अलग प्रकार की विचारधारा के लोग थे अलग अलग आवाज़ें थी अलग अलग तरीकों से आज़ादी को प्राप्त करने वाले लोग थे, जिनका उद्देश्य एक था। तरीके बहुत अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन उद्देश्य उनका एक ही था कि भारत को आज़ादी दिलाई जाए। इन सारी जो आवाज़ें थी, ये जो सारी अलग अलग विचारधारा के लोग थे, ये दो बातों पर ज़रूर सहमत थे। कौन सी थी वो दो बातें? देखिए, आज़ादी की लड़ाई में कई आवाज़ें बुलंद थी अलग अलग प्रकार की आवाज़ें थी, लेकिन वो दो बातों पर सहमत थे, सबकी सहमति दो बातों पर थी। और वो दो बात क्या थी? वो ये थे कि आज़ादी मिलने के बाद देश में जो सरकार बनेगी वो लोकतांत्रिक सरकार होगी, उसे डेमोक्रेसी से चुना जाएगा, डेमोक्रेटिक रूप से उसे इलेक्ट किया जाएगा, उसका जो काम है वो लोकतांत्रिक होना चाहिए, एक संविधान होगा जिसके आधार पर वो अपना काम पूरा करेगी। ये पहली बात जिस पर सब सहमत थे कि देश में लोकतंत्र होगा आज़ादी के बाद। और दूसरी बात जिस पे सहमति थी वो ये कि भाई जो हमारी सरकार बनेगी वो सबके भले के लिए कार्य करेगी, किसी एक वर्ग, किसी एक पंथ, किसी एक धर्म के नहीं, बल्कि सब ही वर्ग देश के अंदर सभी के भलाई के लिए काम करेगी। यानी विकास का एक ऐसा मॉडल अपनाया जाएगा जिससे सभी को लाभ प्राप्त हो, गरीबी कम हो, शिक्षा बढ़े, इस तरह के काम किए जाएंगे जिसमें सबको भला, जिसके सबके भलाई की बात करेगी, सबके कल्याण की बात करी जाएगी। ये दो बातों पर सबकी सहमति थी। तो ये तो आपको आप पहले पेज पर आपके चैप्टर के मिल जाएगा। जो छः नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है आम तौर पे, चाहे वो बोर्ड की हम बात कर लें, वो ये होता है कि देश के सामने जो Rashtra Nirman की चुनौतियां थी उसकी व्याख्या करें, या राष्ट्र के सामने तीन प्रमुख चुनौतियों की व्याख्या करें। हालांकि किताब में तीन दिया हुआ है तो मैं भी यहाँ पे तीन की ही बात करूंगा। छः नंबर में आता है, यानी कि एक पॉइंट जो है वो दो नंबर का हो जाता है। कौन कौन से वो हैं वो देख लीजिए आप, Rashtra Nirman की चुनौतियां। तो सबसे पहली चुनौती जो हमारे सामने थी, देखिए हम आज़ाद हुए, मैंने क्या कहा, आज़ादी सिर्फ खुशियों का ही एक प्रतीक नहीं था, आज़ादी के साथ साथ हमारे देश में बंटवारा भी हुआ था, तो उसका भी एक गम था। साथ ही साथ हमारे देश में आप जानते हैं कि अंग्रेज के राज में हमारे यहाँ फूट डालने की खूब जो है कवायद की गई। हमारे देश में अलग अलग प्रकार के लोग रह रहे थे, अलग अलग संस्कृति, अलग अलग धर्म, अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग, अलग अलग बोलियां बोलने वाले लोग, है ना।
इसके अलावा जो है हमारे देश में कई सारी रियासतें थीं, है ना, अलग अलग महाराजाओं और रजवाड़ों का जो है राज चल रहा था। तो इतनी विविधताएँ होने के बाद जब आपका देश आज़ाद हो रहा है तो वो बंटवारा ला रहा है। साथ ही साथ जो रजवाड़े हैं उनके पास ये ऑप्शन है कि भाई आप चाहें तो भारत में चले जाएं, आप चाहे तो पाकिस्तान में चले जाएं, और अगर आप दोनों में से कहीं नहीं जाना चाहते तो आप अपना आज़ाद देश भी बना सकते हो। कितनी बड़ी प्रॉब्लम हमारे सामने खड़ी थी। अब देखिए आपके देश का पाँच सौ पैंसठ अलग अलग रजवाड़े जो थे, अगर वो अलग अलग देश बना लेते तो हमारा देश आज जितना बड़ा है, जितना सुंदर है, शायद उतना नहीं होता। देश के बहुत सारे टुकड़े होने के खतरे हमारे सामने थे। तो यही पहली हमारी चुनौती थी कि किस तरह से देश को, भारत को हम एक करें। पहली क्या चुनौती थी? भारत को एकता के सूत्र में बांधना। देखिए, भारत के सामने पहली चुनौती ये थी कि देश को एकता के सूत्र में बांधा जाए, जिसमें भारत की सारी विविधताओं के लिए जगह हो, डाइवर्सिटी के लिए जगह हो। देखिए, भारत अलग-अलग धर्मों, भारत में जो है अलग-अलग धर्मों के लोग, अलग-अलग भाषा और बोली व संस्कृति के लोग थे। पाँच सौ पैंसठ रियासतें थीं जिनको एक करके हमें एक अखंड भारत बनाना था। ये हमारी पहली चुनौती थी और इस चुनौती को हमने पार कर लिया। इस चुनौती को हमने सफलतापूर्वक सामना कर लिया। हमने देश को एक बना दिया। और आप देखिए आज कितना बड़ा है भारत, इसमें पाँच सौ पैंसठ रियासतें शामिल हुई। हमने इसमें जो है सभी धर्म के लोग हमारे साथ रह रहे हैं, सभी संस्कृति को मानने वाले लोग रह रहे हैं, अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग रह रहे हैं। ये चुनौती थी कि किस तरह से इनको एक किया जाए। एक फैमिली के अंदर दो अलग-अलग विचार के लोग नहीं रह पाते। एक फैमिली के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ हमने इतने करोड़ों लोगों का एक देश बनाया जिसमें अलग-अलग तरह के लोग रह रहे हैं। तो ये एक चुनौती थी, इसे हमने सफलतापूर्वक पार कर लिया। दूसरी चुनौती क्या थी? दूसरी चुनौती वही थी जो हम बात कर रहे थे कि जो सहमति थी जिसके ऊपर, कि इस समय जितने भी देश देखिए आप आज़ाद हुए, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो देश आज़ाद हुए, चाहे वो एशिया के हो चाहे वो अफ्रीका में हो, वहाँ के जो नेता अपनी देश की आज़ादी के लिए चुनाव आंदोलन कर रहे थे, उन्होंने क्या किया, जैसे ही उनको आज़ादी मिली तो खुद को जो है इलेक्ट करवा दिया राष्ट्रपति के तौर पे, प्रधानमंत्री के तौर पे, और कहा कि अब दस साल तक हम ही रहेंगे। हमारे यहाँ भी ऐसा हो सकता था भाई, अगर महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल ये कहते कि भाई अगले बीस साल के लिए जो है कांग्रेस की सरकार रहेगी, तो मुझे लगता है कि शायद कोई उनका विरोध नहीं करता, क्योंकि उनकी लेगेसी इस तरह से थी, उनकी विरासत इस तरह की थी कि शायद कोई उनके ऊपर संदेह भी नहीं करता। लेकिन हम लोगों ने आसान रास्ता नहीं अपनाया कि अपने आप को जो है इलेक्ट घोषित करवा देते हैं और प्रधानमंत्री घोषित कर देते हैं बीस साल के लिए, तीस साल के लिए। हमने एक आसान रास्ता नहीं अपनाया, बल्कि हमने एक कठिन रास्ता अपनाया। वो कठिन रास्ता क्या था? वो कठिन रास्ता ये था कि जो सरकार बनेगी वो लोकतंत्र के द्वारा चुनी जाएगी। तो दूसरी जो चुनौती हमारे सामने थी वो ये थी कि लोकतंत्र की स्थापना करना है।
लोकतंत्र की स्थापना करने की जो मैं बात कर रहा हूँ वो चुनौती किस रूप में थी? चुनौती इस रूप में थी कि बहुत सारे विचारकों का ये मानना था कि भाई लोकतंत्र जो है वो गरीब मुल्कों में सफल नहीं हो पाता है। क्यों? क्योंकि जब आप चुनाव कराते हैं ना तो बहुत खर्चा होता है। आप एक ऐसे देश में जहाँ ज़्यादातर लोग, जहाँ अस्सी प्रतिशत लोग अशिक्षित थे, निरक्षर थे, वहाँ आप लोकतंत्र को सफल नहीं कर सकते क्योंकि लोगों को अपने कैंडिडेट का नाम नहीं पढ़ना आता, चुनाव की प्रोसेस उनको नहीं पता होते, तो कैसे जो है लोकतंत्र को सफल बनाएंगे। ये चुनौती थी और हमारे सामने ये चुनौती थी कि हमारा देश तो उस समय गरीब था, यहाँ ज़्यादातर लोग निरक्षर थे। फिर भी हमने उस मुश्किल रास्ते को अपनाया। जो दूसरी चुनौती वो ये थी कि लोकतंत्र को कायम करने की। भारत के संविधान में आप जानते हैं कि मौलिक अधिकार की बात की गई, मताधिकार दिया गया हर नागरिक को। तो अब जब उन्हें मताधिकार दिया गया है तो भाई जाहिर सी बात है कि चुनाव तो आपको कराना ही पड़ेगा। हमारे देश में चुनाव हुए 1952 में, और आप क्या देखते हैं कि हम लोग ने उस चुनौती को सफलतापूर्वक पार कर लिया। आज तक हमारे देश में जो है लोकतंत्र अपनी जड़ें मजबूत रूप से जमा चुका है। ये वही नींव है जो उस समय डाली गई थी। अगर उस समय लोकतंत्र हम का स्वाद हमें नहीं चखाया जाता तो शायद हम उतना सीरियसली लोकतंत्र को बाद में नहीं लेते। पाकिस्तान का हाल आप जानते ही हैं कि वहाँ किस तरह से जो है लोकतंत्र कमज़ोर और मिलिट्री रूल जो है बहुत ताकतवर है। अभी हाल की ही घटना म्यांमार की है कि वहाँ भी जो है तख्ता पलट हुआ, लेकिन हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी जो है अपनी जड़ें जमा चुका है अब। तो ये कैसे हुआ कि हमने यार सामने जो चुनौती थी हमने उस चुनौती को सफलतापूर्वक पार किया। हम भारत ने जो है संसदीय शासन पर आधारित प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र को अपनाया। लोकतंत्र को अपनाना आसान नहीं था। क्यों नहीं था आसान? क्योंकि हमारे यहाँ गरीबी और अशिक्षा थी, ये हमारे सामने बाधा थी, लेकिन हमने इस बाधा को भी तोड़ा, इस बाधा को भी पार किया और ये साबित कर दिया कि लोकतंत्र केवल अमीर देशों के लिए ही नहीं है, पश्चिम के देशों के लिए ही नहीं है, एक निम्न आय वाले देश और एक निरक्षर देश में भी इसे सफलतापूर्वक हासिल किया जा सकता है। और हमने जवाब दिया पश्चिम के उन विचारकों को जो हमारे यहाँ पे कहते थे कि भारत जो है लोकतंत्र को असफल होते हुए देख लेगा, लेकिन हम लोगों ने लोकतंत्र को सफल साबित किया। दूसरी चुनौती भी हमने यानी कि पार कर ली। तीसरी चुनौती हमारे सामने क्या थी? देखिए हमारे साथ जो तीसरी चुनौती वो ये है कि हमारा देश गरीबी की चपेट में था, अकाल पड़ा हुआ था ना, अकाल भी थे हमारे जो है हमारे देश के ज़्यादातर लोग जो है वो गरीबी की चपेट में थे। तो जो सरकार बनेगी उसके सामने चुनौती ये थी कि विकास का एक ऐसा मॉडल अपनाया जाए, विकास का एक ऐसा तरीका अपनाया जाए, विकास को हम इस प्रकार से नीतियों को इम्प्लीमेंट करें कि जब हम विकास कर रहे हों, जब हम अपनी नीतियां इम्प्लीमेंट कर रहे हों, तो उसका सबसे ज़्यादा फायदा गरीब को, पिछड़े वर्ग को मिले, गरीब वर्ग को मिले। यानी कि हमने क्या किया है कि विकास से किसी एक वर्ग को फायदा पहुंचे, ये मॉडल नहीं अपनाना चाहते थे हम कि जो अमीर लोग हैं उनको बस जो है फायदा प्राप्त हो, नहीं।
हमने कहा कि भाई हम विकास ऐसा करेंगे जिससे समूचे पूरे समाज का भला हो। तो चुनौती ये थी कि विकास के द्वारा समूचे समाज का भला करना। तीसरी चुनौती ये थी कि ऐसा विकास किया जाए जिससे पूरे समाज का भला हो, ना कि सिर्फ एक वर्ग का। विकास की नीति इस तरह से बनाई जाए जिससे कि पिछड़े वर्ग और गरीब वर्ग को सबसे अधिक लाभ हो। तो हमारे सामने तो हमने क्या किया? क्या हमने पूंजीवादी मॉडल को अपनाया? नहीं। क्या हमने समाजवादी मॉडल को पूरी तरह से अपना लिया? नहीं। हमने एक मिश्रित अर्थव्यवस्था के मॉडल को अपनाया, जहां पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के कुछ गुण और समाजवादी अर्थव्यवस्था के या साम्यवादी अर्थव्यवस्था के कुछ गुण हम लोगों ने अपना लिए। और हम हमारे देश की सरकार को जो निर्देश मिलते हैं नीति बनाते समय कि आप जब विकास के लिए जो पॉलिसी बनाओगे तो उसमें आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, तो संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का भी जिक्र कर दिया गया कि आप जो है असमानता को ख़त्म करने पे, आर्थिक असमानता को ख़त्म करने पे जो है जोर दोगे, आप जो है लोगों को भोजन की व्यवस्था कराने पे जोर दोगे। इसीलिए जो आप देखते हैं पीडीएस सिस्टम वगैरह हमारे देश में तभी से चलता है, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। ये चुनौती हमारे सामने थी प्रमुख रूप से, तीनों चुनौतियां। तो आप इसे लिख सकते हैं, छः नंबर में आंसर ये आपका हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो में आपके काम के, आपके लाभ की चीज़ें आपको मिल गई होंगी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दें। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। आ, मिलते हैं अगली वीडियो में।